हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद कर रहे हैं कि आप सभी अच्छे होंगे। तो जैसा कि फ्रेंड्स मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे और आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मेरे हाथ में एक smartphone है और इसका जो है पिन पैटर्न Password आदमी भूल चुका है और इसे कितनी भी कोशिश कर ले ये ये जो इसका पिन पैटर्न Password है इसे अनलॉक नहीं कर पा रहे हैं आप। तो आपको बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि यदि आपके पास कोई भी smartphone है और आपका भी smartphone यदि इस तरह से लॉक हो चुका है तो उसे अनलॉक करने के लिए हम अभी यहाँ पे एक स्पेशल टूल का इस्तेमाल करेंगे जो कि आप सामने में देख सकते हैं, जिसका जिसका नाम है Tenorshare 4uKey for Android. और इसी का इस्तेमाल हम आज के डेट में इस वीडियो में करने वाले हैं, जहां पे आप अपने हैंडसेट को कम्प्लीटली अनलॉक भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप इसके द्वारा दिया गया FRP लॉक का इस्तेमाल कर सकते हैं, जहां पे आपका कोई भी सैमसंग का डिवाइस है और उसमें यदि Google Account verification लग चुका है तो आप उसे ईजिली इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके उसके Google Account को आप Password को रीसेट कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, जो कि आता है Tenorshare 4uKey for Android, जहां पे आप इसमें बस मिनिमम चार्जेस को दे करके पे करके आप अपने हैंडसेट के यदि खास करके यदि आपके पास सैमसंग का smartphone है तो आप उसे ईजिली आप रिकवर कर सकते हैं। दूसरा आप यहाँ पे देख सकते हैं रिमूव एनी Android स्क्रीन, यानी कि remove any Android screen locks in minute, यानी कि आप कुछ ही मिनटों में अपने Tenorshare का इस्तेमाल करके आप अपने हैंडसेट के पिन पैटर्न Password को आप ईजिली रीसेट कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। जहां पे इसके जो है बहुत सारे फॉर्मेट होते हैं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने हैंडसेट को ईजिली आप रिकवर कर सकते हैं। यहाँ पे आप और भी देख सकते हैं, ये आपके हैंडसेट को खुद ही डिटेक्ट भी कर लेता है कि आपके पास कौन सा Android डिवाइस है, जहाँ पे आप इसका इस्तेमाल, इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल, सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे आपको हम इसका इस्तेमाल करके आपको हैंडसेट को अनलॉक करके दिखाते हैं ताकि आपकी भी हेल्प हो सके। आपको हम यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाएंगे कि आप किस तरह से, यहाँ पे भी आपको ऐसे बताया गया है कि आप कौन-कौन से स्टेप को ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे स्टेप वन, दूसरा है स्टेप टू एंड तीसरा है स्टेप थ्री रिमूव सक्सेसफुली। जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी देख सकते हैं। तो इसी का हम इस्तेमाल करेंगे अपने हैंडसेट को अनलॉक करने के लिए। तो चलिए इसके सॉफ्टवेयर को हम यहाँ पे डाउनलोड करते हैं, तभी आप इसका इस्तेमाल भी कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम जाएंगे, आपको थोड़ा सा डाउन होंगे तो आप देख सकते हैं ऊपर में आपको एक डाउनलोड का मैसेज देखने को मिलेगा। तो हम इसे यहाँ पे पहले डाउनलोड करेंगे। जैसे ही हमने इसे डाउनलोड पे लगाया, आपको यहाँ पे कुछ आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक ऑफर भी दिया गया और ये साइड में यहाँ पे आपका डाउनलोड होने लगा। अभी आप देख सकते हैं कि इसमें आपके कुछ चार्जेस भी होते हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। यदि आप आ, मतलब पहली बार इसे कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे क्या-क्या चीज़ करना होगा। आपने हमने यहाँ पे जो एप्लीकेशन डाउनलोड किया है उसे हम यहाँ पे पहले इंस्टॉल कर लेंगे ताकि आपका smartphone ईजिली अनलॉक हो सके। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे वो आ रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमें डाउनलोडिंग करने के लिए आ चुका, हमने इसे यहाँ पे डाउनलोड में डाल दिया है। अब ये कुछ ही देरों में आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये आपका Tenorshare का इंस्टॉल का पेज है और हम इसे ईजिली यहाँ से इंस्टॉल भी कर लेंगे। आप इस तरह का इस्तेमाल करके अपने हैंड पीसी में इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हैं। ये आपका पिन पैटर्न, फिंगरप्रिंट, आपके जितने भी टाइप्स के पिन पैटर्न Password लॉक होते हैं उसे भी ये रीसेट करता है। साथ में कंप्लीट ये Google FRP को भी बाईपास कर देता है, जहां से आप किसी भी Android smartphone को ईजिली आप उसके Password को रिमूव कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं और अपने smartphone को आप बिल्कुल पहले की तरह इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अभी हमारा यह सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है, तब तक आप थोड़ा वेट यदि कर ले तो ज़्यादा अच्छी बात है कि आप इसे कंप्लीट सीख सकते हैं। और मेरी गारंटी कि आपको कभी भी भविष्य में सर्विस सेंटर तो जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप घर बैठे अपने smartphone को ईजिली आप रिमूव उसके Password को कर सकते हैं। तो देखते हैं कुछ ही सेकंडों में जैसे ही ये डाउनलोड होगा हम यहाँ पे आपको कंप्लीट प्रोसेस करके दिखाएंगे कि आप इसे किस तरह से अपने हैंडसेट को आप अनलॉक कर सकते हैं। तो बस थोड़ा सा और वेट आपको करना है ताकि आप इसे अच्छे से समझ सकें। अब दोस्तों हमारा ये जो एप्लीकेशन है ये पूरी तरह से कम्प्लीटली इंस्टॉल हो चुका है। अब हम इसे यहाँ पे ओपन करेंगे। यहाँ पे जो स्टार्ट का बटन है इसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे आप इस तरह का इंटरफेस देखेंगे और ये एप्लीकेशन अभी ओपन हो रही है और ये जैसे ही ओपन होगा आपको एक बढ़िया सा इंटरफेस देखने को मिलेगा। और दोस्तों देख सकते हैं आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां पे जो पहला स्क्रीन है वो है remove screen lock, unlock Android screen password including pin pattern fingerprint ETC, और जो दूसरा है वो है remove Google lock FRP, completely remove FRP Google account lock और सैमसंग डिवाइसेज। तो आपको यदि अपने, मान लीजिए आपके पास सैमसंग के अलावा ओप्पो के फ़ोन है, रियलमी का फ़ोन है, तो आपको यहाँ पे Removescreenlock पे जाना है और इसे यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो मैं पहले इसका ही इस्तेमाल करूँगा। जैसे हम यहाँ पे इसे क्लिक करते हैं, दूसरा पेज आपका आएगा जहाँ पे लिखा मिलेगा Removescreenlock और दूसरा है remove screen lock without data loss. तो हम यहाँ पे remove screen lock without data loss पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका यहाँ पे बता रहा है remove Samsung screen lock, remove Samsung screen lock without data loss, not only support early Samsung devices. तो अभी आपको यहाँ से स्टार्ट में जाना है और आपको यहाँ पे देख सकते हैं डिवाइस ब्रांड में सैमसंग यहाँ पे आपका आ चुका है। दूसरा है डिवाइस नेम, यदि आपके पास सैमसंग का डिवाइस है तो आपको ये मेथड अप्लाई करना है जहाँ पे आपका कोई भी डेटा लॉस नहीं होगा। लेकिन हमें यहाँ पे अभी ओप्पो और रियलमी पे के ऊपर काम करना है, तो यहाँ पे सिंपली हम जाएंगे ऊपर में जहाँ पे है लिखा हुआ है removescreenlock, इसे यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और अपने हैंडसेट को जो कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा यह हैंडसेट, अ, मतलब अनलॉक नहीं हो रहा है, इसमें हम अभी यूएसबी केबल को, अ, लगाएंगे। उसके बाद हमने यहाँ पे स्क्रीन लॉक, अ, मतलब स्क्रीन लॉक हटाने के लिए इस हैंडसेट में यूएसबी केबल को लगा दिया है ताकि अच्छे से ये काम करे। और हमने इस यहाँ पे इसे इंश्योर कर लिया कि आपका ये लग चुका है, देखिए ये चार्जिंग पे आ चुका है। तो अब हमें यहाँ पे देखना है कि क्या हमारा ये smartphone उसे डिटेक्ट करता है कि नहीं करता। अभी देख लेते हैं कि क्या होता है हमारे हैंडसेट में। Device is connected but not recognise, please remove the screen lock directly. आपको यहाँ पे कुछ और ऑप्शन भी मिलेंगे, device is connected but not recognised. और इसे ये, अ, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्ट योर डिवाइस का ऑप्शन आ चुका है और हम अपने, अ, डिवाइस में यूएसबी केबल को लगा लेंगे ताकि हमारा जो, अ, डिवाइस है वो यहाँ पे डिटेक्ट हो जाए। उसके बाद हमें अपने smartphone में ही आप देख सकते हैं सेटिंग में आपको ये तीन मैसेज देखने को मिलेंगे। तो आपको यहाँ पे ट्रांसफ़र फाइल या एंड्रॉयड ऑटो में चले जाना है ताकि आपका सामने में ये डिटेक्ट हो जाए। अब फ्रेंड्स जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका यहाँ पे डिटेक्ट हो जाएगा। कुछ देर आप यहाँ पे रुकेंगे तो ये आपका ऑटो प्ले में ये डिवाइस हो जाएगा। यदि नहीं होता है तो आप यहाँ पे जो नीचे में जो ऑप्शन दे रहे हैं आप उसमें यहाँ पे जाने के बाद उसे आप सेलेक्ट भी कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे इसे सेलेक्ट किया और यहाँ पे आप देख सकते हैं इतने सारे कंपनियों के आप अपने हैंडसेट में लगे हुए पिन पैटर्न Password को आप यहाँ से ईजिली रीसेट कर सकते हैं। और इसे आप देख सकते हैं यहाँ पे यदि आपका हैंडसेट नहीं आ रहा तो नीचे में आपको लास्ट में अदर डिवाइसेस का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसे यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अदर डिवाइसेस में जब आप आएंगे तो आपको यहाँ पे स्टार्ट के बटन को आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर में लिखा हुआ है रिमूव स्क्रीन लॉक, तो यहाँ पे हम इसे स्टार्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ आएगा, अ, remove the screen lock password will erase all data on the device, are you sure you want to proceed. तो आपको यहाँ पे दोस्तों करना क्या है कि आपको यहाँ पे इसी यस पे क्लिक कर देना है। और आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको रिमूव, अ, रिमूविंग का, रिमूविंग का आपको यहाँ पे प्रोसेस चालू है। और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपका हैंडसेट है उसमें आपको तीन चार प्रोसेस आपको देखने को मिलेंगे। तो उसी तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप किस तरह से यहाँ पे आपको स्टेप्स लेने हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, पहले आपको पावर के जो बटन है उसे आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है पहला स्टेप में। दूसरे में आपको power plus home plus volume up का जो बटन है उसे आपको एक साथ यहाँ पे प्रेस करना है। और थर्ड में when your device logo appear release all button and your device will enter into recovery mode. फिर आपको इस तरह से रिकवरी मोड पे चले जाना है। उसके बाद आपको अ-, अगले पेज पे जाना है।
जहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं, जब आप इस तरह से use the volume button to navigate to wipe data factory reset and press the power button to confirm. Next step आपका है select yes and click the power button to restart the device. And third है select the option reboot system now and click the power button to confirm. फिर आपको नेक्स्ट पे जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आएगा remove the screen lock successfully after setting up your device according to the tutorial, the screen lock will be removed. अब आप इसे अपने ग्रुप में फेसबुक पे इसे शेयर भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट में if you can not successful remove the screen lock please contact us. यदि आपसे नहीं हो पाएगा तो आप इसके कंपनी के लोगों से भी बात कर सकते हैं। उसके बाद आपका जब स्क्रीन लॉक यहाँ पे अनलॉक हो जाएगा तो आप इसे यहाँ पे डन पे क्लिक कर सकते हैं। और देखते हैं दोस्तों कि क्या हमारा हैंडसेट का स्क्रीन लॉक यहाँ पे रिमूव हुआ कि नहीं हुआ। और दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो हैंडसेट है ये सक्सेसफुली यहाँ पे हमारा जो Password है वो यहाँ पे क्रैक हो चुका है, मतलब आपका हैंडसेट का Password यहाँ पे रीसेट हो चुका है। तो आप भी इस तरह से अपने किसी भी Android smartphone के लगे हुए पिन पैटर्न Password को आप यहाँ से रीसेट कर सकते हैं। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप चाहें तो इसे कुछ मिनिमम चार्जेस दे करके आप यहाँ से, मैं आपको दिखा देता हूँ, आप यहाँ से मिनिमम चार्जेस दे के इसके और भी आते हैं प्रोग्राम, आप इसे भी डाउनलोड यहाँ पे कर सकते हैं। और यदि मैं बात करूँ इसके बाय नाउ पे, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जब आप बाय नाउ पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे एक देखने को मिलेगा जिसका लाइसेंस जो कि वन मंथ का मात्र twenty nine point ninety five dollar का है, जिसमें आपको एक सिस्टम मिलेगा और पांच डिवाइसेस आपको मिलते हैं। साथ में आपको जो वन ईयर का लाइसेंस है वो है thirty nine dollar dot ninety five आपको सेंट। और जो लाइफ टाइम लाइसेंस है वो मात्र बहुत ही सस्ता है, जिसका प्राइस है forty nine dollar dot ninety five cent. तो आप इस तरह से अपने आ, कुछ मिनिमम पैसे खर्च करके आप अपने हैंडसेट को ईजिली आप उसके Password को रीसेट भी कर सकते हैं। तो आप इस, इसके बेस्ट बाय लिंक को आप हमारे डिस्क्रिप्शन से भी आप क्लिक करके जा सकते हैं, जहां पे आप इसके जहां पे आप इसके वेबसाइट पे हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के हेल्प से जा सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ से इसे परचेज भी कर सकते हैं। और यदि आपने यहाँ पे ये दिए गए कूपन कोड का इस्तेमाल किया तो आपको और भी ज़्यादा डिस्काउंटेड मिल सकते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट नए वीडियो में एक नए ट्रिक के साथ। तो देखते रहें Review revealed.